नमस्कार मैं अग्रेशना इतेश गुजरात राजकोट से यह डव्लू पीएस वेलनेस प्राइवेट लिमिंडेट का डायरक्ट सेलर राजकोट में अभी हमें थाइरोट के बाद लिए एक जबदस चमतकारिक रिजेट मिला है तो हम उनसे मिलने के लिए आए मैं आपकी मु अंभी का सोसाइटी राजकोट में रहते है आपको क्या परिसाइज नीथी घ्रोड कितने साल से था एंटी को 16 साल 스हई रट का प्रोलेम था और आपको उसमें क्या इसके लिए क्या की आपने बेस्था क्लेम चाब हो कि बया है अठीक इससे क्या बाद मिला अपको पोली झाल से थाइरोड का प्रोलम को कई आपको समया उसके लिए किया आपने ऊव दोर उसे India दोर से यह लिए चुनाल करें अरिया तो आपको अभी क्या रात मिली नशे पिए तो आपने देखा आंटी ने यह डूलू पील का थाइरो डोक और इम्यूनो डोक लिया है डेड मुने पहले चालू किया था डेड मुने से आंटी को गले में तर्द सुजन हो जाती थी उसके बाद में यहां पर गालके सुजन होती थी अंदे तर्फ करते थे और काफी बलगम बनता जानती को तो अभी वो चीज बंद हो गई है और यह डेड मुने में जो दवाई लिया है उसका मेडिकल रिपोर्ट यह है अंटी का नाम जोतिबेन एन भायानी डेट है 2 मार्च 2020 और थाइरोट का रिपोर्ट है टी एसेज 1.87 और यह डेड महीने अपनी प्रोड़क्ट यूज करने के बाद में रिपोर्ट जोतिबेन एन भायानी डेट है 10 नवंबर 2020 और थाइरोट का रिजल्ट है यहां पर टी एसेज लेवल 0.641 यानि कि डेड महीने दवाई यूज करने के बाद में 65 परसंटेज की रात मिली है आंटी को तो इसके बारे में अभी हम आंट अपका नाम और पता बताईए अंटी को 16 सल से थाईरोट था उसके बारे में आप कुछ बताएंगे तो मैंने 16 सल होस्पिटल का चकर ही काटा और उसने पंचाच या सो पावर का गोली लेता ता रोज लेना पड़ता था डेइलिशरी लेकिन उससे सब्सक्राइब कराने का उसका ट्रेट्मेंट का उसकी दवाईों का बहुत पैसा लगया है सोला साल से में कुछ प्राद नहीं मिली कुछ रात नहीं मिली और ज्यास्ति बढ़ रहा था गले में सोजन आती थी और कौफ बनता था यह दद हो रहा था और यह सोजा हो जाता था तो अभी आपको रात मिली है यह आपकी जो प्रोड़ेक्ट में यह जो आपने जो यह सजित किया दवा उससे हम को यह जोज महिने में करता हूं कि जो यह दवाए लेगे तो लिया और मेरा यह दवाए के बारे में रुबट कॉंटेक्ट करने का इसाथ से टांप करता चार्स वे दॉसे करता हूं करता हूं करता हूं झाल झाल झाल